शाबर मंत्र आप सबको बताया था पिछले वीडियो में शाबर मंत्र के बारे में। पहले शाबर मंत्र होता क्या है, लोना चमारिन के बारे में बताया था। तो आप सब बहुत सारा का कमेंट्स आ रहा था कि शाबर मंत्र बताइए, उसका वीडियो बनाइए। मैं सोचा पहले आप सबका कमेंट्स देख लेता हूँ, आप सब क्या बोलते हो, उसके बाद मैं मंत्र का वीडियो बना दूंगा। क्योंकि आप सब में से बहुत सारे लोग, मेरे को लग रहा था तंत्र मंत्र के चपेट में नहीं आना चाहते होंगे, तो इसलिए मैं सोचा कि चलो मैं कहानी बता देता हूँ लोना चमारिन का। तो पहले जान लो कि लोना चमारिन का लास्ट का थोड़ा सा छूट गया था, उसके बाद मैं शाबर मंत्र के बारे में बता दूंगा। वीडियो स्किप मत करना, नहीं तो आगे पीछे हो जाएगा। लोना चमारिन जो है उनका पंजाब से चली थी, तो बहुत सारा दबंगों ने उनका पहले तो शादी हो गया रहता है, तो शादी होने के बाद से उनके पति से उस वक्त कुछ ऐसा अनबन हो जाता है कि वो अलग हो जाती हैं और घर आ जाती हैं। तो गांव पे आने के बाद बहुत सारे दबंगों का उन पे नज़र रहता है, क्योंकि उनका शादी बारह तेरह साल की उम्र में ही हो जाता है। आप सब जानते ही हैं पहले बहुत कम उम्र में शादी हो गई थी, हो जाती थी लड़कियों की। तो बहुत सारे दबंग मिल करके पंजाब में वो रहती थी, तो बहुत सारे दबंग मिल करके उनके साथ बहुत सारा गलत काम कर देते हैं और उनका बलात्कार कर देते हैं चार पांच लोग मिल करके। उसके बाद ऐसी स्थिति होती है, इनको कोई बचाने वाला तक नहीं रहता है। अब वो इसका बदला लेने के लिए कुछ अघोड़ियों से मिलते हैं, अघोड़ी के साथ नहीं देते, वो बोलती है कि वो बोलते हैं कि चल जाओ कामरू कामाख्या। अब वो लोग ऐसे ही बोल दिए थे कि अरे छोटी सी बच्ची ये क्या जाएगी। वो पैदल जाते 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 कामरू कामाख्या पहुंचती है। वहाँ पे एक उनके गुरु मिलते हैं जिनका नाम इस्माइल रहता है। वो चूँकि वो तांत्रिक रहते हैं, अच्छा खासा सूफी भी रहते हैं, उनको अच्छा खासा नॉलेज रहता है, संस्कृत और शाबर मंत्र का बहुत अच्छा कॉम्बो रहता है। और शाबर मंत्र के बारे में वो तो बहुत अच्छा जानकारी वो भी रखे हुए थे, लेकिन उनको जैसे वो भक्ति में लीन रहते तो उनको किसी से वो ऐसा कुछ नहीं था कि किसी से मतलब बैर था, ऐसा तो कुछ था नहीं। और लोना चमारिन गई थी इसके लिए ही कि वो बदला ले सके और अपनों जो जो है उनको बदला पूर्ण कर सके। फिर वो इस्माइल के पास जाती है, इस्माइल जो है उसके तरफ अट्रैक्ट हो जाते हो, बोलते ठीक है मैं तुम्हें सिखाऊंगा, और सिखाने के बाद ऐसा वैसा नहीं, बहुत अच्छे तरीके से सिखाऊंगा कि तुम्हें कोई काट नहीं पाएगा। ये तैयार हो जाती है, अपने आप को सौंप देती है। अब फिर वो छप्पन कलाओं में निपुण हो जाती है। और ऐसी वैसी नहीं, इतना निपुण कि वहाँ से बैठे बैठे सबको मारी। और जैसे ही आखिरी जो पांचवा जो लड़का रहता है उसको वो मारती है तो वो एकदम आसमान में पचास फीट ऊंचा उठ जाता है और उसका गला टूट जाता है। ऐसा वशीकरण करती है और ऐसा तंत्र सिद्धि से उसे मारती है। लोग देखते रह जाते हैं और लोगों में वहशत हो जाता है, दहशत हो जाता है। और लोना लोना लोना, और लोना वहाँ आती है और बताती है ये सब मैंने किया है। उसी वक्त से लोना चमारन के बारे में बहुत सारे वाद विवाद अफवाह उड़ते रहता है। उसके बाद लोना चमारिन सोच रही थी कि जैसे उनके साथ हुआ वैसे ही औरों के साथ ना हो जाए, इसलिए ये शाबर मंत्र को ऐसे सिद्ध कर दी जिसे कोई भी सिद्ध कर सकता है, पा सकता है आराम से, बहुत ही आसान है। इसके लिए सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि आपको पहले आप समझ जाओ सिंपल सा कि आपको संकल्प लेना पड़ेगा तीन दिन का, पाँच दिन का, ग्यारह दिन का, ठीक है। और सिद्धि के लिए कोई गुरु मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो कोई बात नहीं है। अब देखिए मैं आप सबको मंत्र बता रहा हूँ, फिर कैसे विधि है वो सारा बताते जाऊँगा। कामरू देश कामाख्या देवी, जहाँ बसे इस्माइल जोगी, इस्माइल जोगी की लगी फुलवारी, फूल चुने लोना चमारिन। जो ले यह फूल की बास, वह की जान हमरे पास। घर छोड़े घर आंगन छोड़े, छोड़े कुटुंब की मोह लाज, दुहाई लोना चमारिन की। यही है शाबरी मंत्र लोना चमारिन का। अब जैसे आप संकल्प कर लो कि सवा लाख बार करूँगा पाँच दिन में, ग्यारह दिन में, और अगर आपको वैसा कुछ चुनौती हो, वैसा आपके साथ कुछ हुआ हो, तो आप इसको सिद्ध कर सकते हैं। कोई गुरु के साथ भी बैठ के ये सिद्ध कर सकते हैं या फिर आप अकेले भी कर सकते हैं। लेकिन अकेले करने में थोड़ा सा आपको दिक्कत महसूस हो सकती है, अगर कोई अच्छे से गाइडेंस नहीं मिला, भूत प्रेत का बहुत सारा आवाज़ ये सब आ सकता है, तो दिल में उतना ये होना चाहिए। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि आपको घर से बाहर करना होगा, कहीं शमशान में या पीपल के पेड़ के नीचे, तो ज़्यादा बेहतर होगा। नहीं तो अन्यथा आप सबको घर में करेंगे तो बहुत सारे बुराई चीज़ें जो है आप पे अट्रैक्ट हो सकती है। इसलिए घर के बाहर ये तंत्र सिद्धि करें तो ज़्यादा बेहतर होगी और आपका जीवन आसान हो जाएगा और आप जिसे चाहे जो भी चाहे आप पा सकते हैं। लेकिन मैं बोलूँगा कि बदले की भावना से इसको सिद्ध ना करें, क्योंकि किसी से बदला लेकर के आप कुछ उसको मार सकते हैं, लेकिन बाद में आपको सिर्फ और सिर्फ पछतावा ही होगा और पश्चाताप में पूरा जीवन कट जाएगा। किसी का जीवन आप दे नहीं सकते तो उसका लेने का अधिकारी भी आप नहीं हैं। तो फिर से मंत्र सुन लीजिए। कामरू देश कामाख्या देवी, जहाँ बसे इस्माइल जोगी, इस्माइल जोगी की लगी फुलवारी, फूल चुने लोना चमन, जो ले यही फूल की फूल की बास वह की जान हमारे पास, घर छोड़े घर आंगन छोड़े, छोड़े कुटुंब की मोह लाज, दुहाई लोना चमारिन की। यही तो है, बहुत ही आसान है। और इसको अगर अच्छे से अगर आप करते हैं सवा लाख बार पाँच दिन में ग्यारह दिन में, तो आपको ये सिद्धि हो जाएगी लोना चमारिन का ये शाबरी मंत्र। और ऐसा कोई नहीं होगा जिससे आपको आप जिसे चाहे धूल में चटा सकते हैं। तो ये था लोना चमारिन के बारे में वीडियो। आप सब कमेंट कर रहे थे तो मैं बता दिया था, अब मैं बता रहा हूँ कि कैसे कैसे क्या करना है वो भी आप सब जान लो। लोना चमारिन ने बताया था कि अब कोई भी इसे सिद्ध कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। पहले तो आपको एक फर्स्ट ये सोचना होगा कि आप क्यों कर रहे हैं सब, और आप ब्रह्मचर्य का पालन करें, नॉनवेज वगैरह ना खाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। और फिर इसकी सिद्धि में लग जाए और घर से बाहर करें, कहीं जा कर के शमशान में करें या पीपल के पेड़ के नीचे करें, रात को रात करें। और बहुत जगह ऐसा भी लोना चमारिन बताइए कि भैंस के सर पे बैठ के भी ये तंत्र तांत्रिक विद्या करना होता, अगर छप्पनों विधि करना हो तो भैंस के सिर पे बैठ के करना पड़ता है। और एक ऐसा समय आएगा कि अपने आप भैंस को, भैंसा को आप अट्रैक्ट कर सकते हैं और उसका बलि भी देते हैं। तो ऐसा सारी चीज़ें हैं और बहुत ही ख़तरनाक, बहुत ही ज़बरदस्त ये सिद्धि है दोस्तों। तो आप सब कमेंट किए थे तो मैं वीडियो बना दिया हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके वायरल कर दो। और प्लेलिस्ट बना दिया हूँ, यक्षिणी का रियल स्टोरी बहुत सारा भी बनाया हूँ, और भी कर्ण पिशाचनी का बनाया हूँ, और भी जो भी सनातन धर्म का बहुत सारा आपको इसमें ये चैनल में देखने को मिलेगा। सारा पूरा प्लेलिस्ट देख लो। वीडियो अच्छा लगे तो पूरा वायरल करो, ऐसे ही सिद्धियों के लिए सब जगह वायरल करो ये चैनल को, और सबका कल्याण हो, मैं यही बोलूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही सब्सक्राइब करके सपोर्ट करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। ओम।